क्वेश्चन आएगा ना तो सबसे पहले आप अपनी ट्रिग्नोमेट्री को यूज़ करके इसको सिंप्लीफाई करेंगे, है ना? तो अब इसको सिंप्लीफाई करने के लिए अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो सिग्मा वाला पोर्शन दिया हुआ है ना, sigma m equal to zero से लेके एन सी एम और cos n x C m cos n x n x क्या मतलब ये C M N M x होगा बेसिकली ना ये, है ना? अब आप जब वैल्यू सब्सटीट्यूट करोगे तो ये आ जाएगा C zero plus C one cos x plus C two cos two x plus C three cos three x and so on. क्या ये बात आप लोगों को समझ में आई? मैंने क्या लिखा? मतलब आपको अपने इस एक्सप्रेशन को cos x cos two x cos three x में ब्रेक करके लिखना है। समझ रहे हो कि नहीं? तो अब आओ जरा। अब ऐसी सिचुएशन में क्या करोगे? Sine cube x into sine three x है। अच्छा साइन थ्री एक्स को अगर कॉस में लिखना है तो साइन का ही फ़ंक्शन चाहिए, क्योंकि आपने एक रिज़ल्ट पढ़ा है ना, साइन ए एक्स को अगर साइन बी एक्स मिल जाता है तो आप इसमें टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करके इसको two times of cos of a minus b into x और minus of cos of a plus b into x लिख सकते हैं। याद आया कि नहीं बताओ? तो हम इसी का यूज़ कर सकते हैं।
Yes.
अच्छा, साइन क्यूब को हम जब चाहेंगे तब साइन थ्री एक्स वाले फॉर्मूले से चेंज करके लिख सकते हैं। भाई अगर हम साइन थ्री एक्स का फॉर्मूला देखेंगे तो वो होता है ना थ्री साइन एक्स, ये सब टेक्निक है, एकदम ध्यान रखिएगा। Three sine x minus four sine cube x, समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। तो तुरंत आप अपने इस साइन क्यूब को किसमें चेंज कर देंगे बताओ? Three sine x minus sine three x by four में। अब कुछ कॉन्फिडेंस आया कि नहीं बताओ? तो इसको आप लिख देंगे क्या? Three sine x minus sine three x, अरे बोलो भाई। और इसको आप क्या लिख देंगे? साइन थ्री एक्स और डिवाइडेड बाई क्या आ जाएगा? फोर। चेक करो क्या यहाँ तक लिखी हुई बात सबको समझ में आ रही है बताओ।
Yes sir.
चेक करके बताइए क्या यहाँ तक लिखी बात आप लोगों को समझ में आ रही है, हाँ या ना? बोलिए। अब ये क्या बन गया? Three by four sine x into sine three x, ये आराम से कन्वर्ट हो जाएगा, और minus one by four sine square three x, ये भी आराम से कन्वर्ट हो जाएगा। अब सबको कन्वर्ट कर दीजिए तो ये आ जाएगा three by eight cos of a minus b और minus cos of a plus b into x, और ये आ जाएगा minus one by eight one minus cos six x. आप पूरा ओपन करके लिख दो तो minus one by eight plus three by eight cos two x minus three by eight cos four x और plus one by eight cos six x. अब अगर क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता एम एन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी, इस एन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी? तो आपका आंसर सिक्स होता। अगर आपसे पूछा जाता सी ज़ीरो कितना होगा तो आपका answer minus one by eight होगा। सी वन कितना होगा? थ्री बाई एट होगा। सी टू ज़ीरो होगा। सी थ्री ज़ीरो होगा। सी फोर कितना होगा? Minus five by eight. C five zero होगा। सी सिक्स कितना होगा? वन बाई एट। आप कंपेयर करके अब जो आंसर आपसे पूछा गया होता आप निकाल देते। आपसे यहाँ एन की वैल्यू पूछी गई थी तो एन का आंसर मैक्सिमम कितना आ रहा है? बोलो। सिक्स। क्या ये टेक्निक आपको क्लियर हुई, ये बताओ। नहीं समझे? तो आप जब भी इस तरह के क्वेश्चंस आएँगे, आप उनको आराम से कन्वर्ट कर लोगे। इसमें क्या है कि मल्टीप्लीकेशन को एडिशन या सम में ब्रेक करेंगे आप। देख लीजिए, कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताइए। पहला टाइप तो ये आता है, दूसरा टाइप ये आ सकता है। मतलब अगर आप इसमें ध्यान से देखो तो साइन एन थीटा को आप क्या लिख रहे हो? आर की वैल्यू वेरी कराओ। बी ज़ीरो साइन की पावर ज़ीरो, साइन की पावर ज़ीरो तो ज़ीरो ही हो गया। फिर बी वन साइन थीटा, फिर B two sine square theta, फिर B three sine cube theta and so on. ऐसे ब्रेक करके लिखना। समझ रहे हो कि नहीं भाई? बोलो। कोई कंफ्यूजन या डाउट आ रहा हो तो बताओ। और ये तभी आप ब्रेक करके लिख रहे हैं जब एन कैसा है, एक ऑड इंटीजर। तो इस टाइप के क्वेश्चन को ब्रेक करने के लिए जो कॉन्सेप्ट है वो ये है। याद होगा आपने कॉम्प्लेक्स नंबर में पढ़ा है cos theta plus i sine theta की पावर एन, जिसको आप लिखते हैं cos n theta plus i sine n theta. इस बात से सभी लोग एग्री करते हो कि नहीं बताओ? बोलो भाई। और एन एक नेचुरल नंबर, वैसे तो एन रैशनल होता है, यहाँ नेचुरल मान लेते हैं। ये बात सभी लोग एग्री करते हो कि नहीं, बस ये मुझे समझाओ। बोलो भाई। अच्छा, अब अगर आप यहाँ पर देखो तो ये बाइनोमियल एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, लिखा है, तो बाइनोमियल एक्सप्रेशन के हिसाब से अगर आप लिखोगे cos theta plus i sine theta की पावर एन को, तो आप लिखोगे एन सी ज़ीरो कॉस की पावर कॉस थीटा की power n plus n C one cos theta की power n minus one into i sine theta plus n C two cos theta की power n minus two into i square sine theta, sine square theta. दिख रहा है सबको कि नहीं बताओ? अरे बोलो। और plus n C three cos theta की power n minus three into i cube sine cube theta and so on. अब यहाँ पे अगर आप इसको लिख दो कॉस एन थीटा, इसको लिख दो आई साइन एन थीटा, तो ये बन जाएगा एन सी ज़ीरो कॉस की पावर एन थीटा, सही ना, minus n C two cos की power n minus two theta into sine square theta plus n C four cos की power n minus four theta into sine की पावर फोर थीटा।
क्या ये पूरी बातें सबको समझ में आ रही है? क्या चल रहा है बताओ। और plus i times of n C one cos की power n minus one theta into sine theta minus n C three cos की power n minus three theta into sine cube theta and so on. अब अगर आप कंपेयर करोगे तो कॉस एन थीटा का रिज़ल्ट क्या आ रहा है बताओ। एन सी ज़ीरो कॉस की power n theta minus n C one cos की power n minus two theta into sine square theta plus n C four cos की power n minus four theta into sine की power four theta and so on. मेरी बात समझ रहे हो कि नहीं भाई? रियल और इमेजिनरी आपस में मैंने क्या कर दिया है? कंपेयर कर दिया है बस, और कुछ नहीं। और यहीं से अगर आप साइन एन थीटा देखोगे तो एन सी वन कॉस की power n minus one theta into sine theta minus n C three cos की power n minus three theta into sine cube theta plus n C five cos की power n minus five theta sine की power five theta and so on. ये रिज़ल्ट आ जाता है। ये रिज़ल्ट सबको समझ में आया? कहाँ से लिखा और क्यों लिखा? बोलो भाई, बोलिए। अब इसके हिसाब से आप इसको आराम से जब चाहोगे तब कन्वर्ट कर सकते हो। कर लेंगे कि नहीं बताओ भाई? अरे बोलो, क्या ये मेरी बात सबको समझ में आ रही है कि नहीं बताओ भाई? अरे हाँ या ना, किसी को कोई कंफ्यूजन या डाउट आ रहा हो तो बोलो, बोलिए भाई। अब इसके हिसाब से आप सारा कन्वर्जन कर लेंगे कि नहीं? Conditional Identities का मतलब होता है आइडेंटिटीज विद इन अ कंडीशन। जैसे इन अ ट्रायंगल एबीसी तो तीनों एंगल का सम पाई होगा, मतलब इसमें जो भी आइडेंटिटीज आप यूज करेंगे उसमें एंगल्स का सम क्या आ जाएगा? पाई आ जाएगा। इनमें आप जो भी आइडेंटिटीज यूज करेंगे उसमें एंगल का सम क्या आ रहा होगा? पाई आ रहा होगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने कहा गया in a triangle A B C, तो obviously A plus B plus C कितना होगा? पाई। तो इसका मतलब अगर मैं आपसे कहूँ B plus C pi minus A होगा, हाँ या ना? दोनों साइड अगर आप टेन ले लें तो tan of B plus C equal to tan of pi minus A होगा। इसका मतलब tan B plus tan C upon one minus tan B tan C जो है वो कितना आ जाएगा? माइनस टेन ए आ जाएगा। जैसे आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो tan B plus tan C equal to minus tan A और plus tan A tan B और टेन सी आ जाएगा। इसका मतलब टेन ए टेन बी और टेन सी जो है वो किसके बराबर होता है? Tan A plus tan B plus tan C के। ये पहली आइडेंटिटी है, सबको समझ में आ रहा होगा बताओ? अरे हाँ या ना? अगर इसी में हम tan A tan B tan C से डिवाइड कर दें तो यही क्या बन जाएगा? Cot A cot B, cot B cot C और कॉट सी कॉट ए, ये वन हो जाएगा। ये दूसरी आइडेंटिटी हो गई। ये बात मेरी समझ में आ रही सबको कि नहीं? अच्छा, यहीं पे अगर मैं आपसे कहूँ कि बी प्लस सी जो है वो pi by two minus A by two हो जाएगा। अब दोनों साइड अगर मैं टेन ले लूँ तो क्या होगा? Tan of B plus C by two equal to tan of pi by two minus A by two. अब जो रिज़ल्ट बनेगा वो बनेगा tan B by two tan C by two upon one minus tan B by two tan C by two equal to minus नहीं one upon tan A by two, cot A by two आएगा ना। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा tan A by two tan B by two tan B by two tan C by two equal to one minus tan B by two tan A by two N C by two, tan B by two और टेन सी बाई टू। तो अब जो रिज़ल्ट आएगा वो क्या आएगा? Tan A by two tan B by two plus tan B by two tan C by two plus tan C by two और tan A by two equal to one. क्या ये रिज़ल्ट आप लोगों को समझ में आ रहा है? अब tan A by two B by two C by two से उठा के क्या कर दो, डिवाइड कर दो। जैसे ही डिवाइड करोगे तो ये रिज़ल्ट क्या बन जाएगा? Cot A by two cot B by two और cot C by two equal to cot A by two plus cot B by two plus cot C by two. यही चार रिज़ल्ट आपने ऊपर लिखे थे, याद आया सबको कि नहीं चारों का? बोलो। तो ये चारों रिज़ल्ट किस कंडीशन की वजह से हैं? चारों रिज़ल्ट के बैकग्राउंड में कौन सी कंडीशन चल रही है कि ये तीनों एंगल कहाँ पे हैं? एक ट्रायंगल के अंदर है, मतलब A plus B plus C कितना है? पाई। क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ पा रही है? बताओ।
Yes sir.
तो ये सारे रिज़ल्ट इसी वजह से वैलिड हैं। अच्छा, इसमें इंपॉर्टेंट रिज़ल्ट ये वाला है कि अगर एक ट्रायंगल के अंदर की बात की जाएगी तो tan A tan B tan C का जो प्रोडक्ट है और tan A tan B tan C का जो सम है वो हमेशा सेम होता है। समझ में आया? हाफ़ एंगल की बात करोगे तो दो दो का प्रोडक्ट का सम वन हो जाता है। कॉट में हाफ़ एंगल में cot A by two cot B by two cot C by two और cot A by two plus B by two plus C by two same होते हैं। और कॉट में अगर दो दो के एंगल का करोगे प्रोडक्ट तो वो हमेशा सम वन के बराबर होता है। बट ये कब होता है? किसी ट्रायंगल एबीसी के अंदर। मेरी बात सुने, किसी ट्रायंगल एबीसी में आप कंडीशनल कंडीशन क्या लगाते हैं? A plus B plus C equal to pi. यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं आ रहा हो तो बताओ, मेरे हिसाब से नहीं आना चाहिए। क्या बोलते हो तुम लोग? कैलकुलेशन को रिड्यूस करने में यूज हो जाता है वो ये है कि अगर आप tan of A plus B into tan A into tan B देखेंगे तो ये रिजल्ट होता है tan of A plus B minus tan A minus tan B. ये ध्यान रखिए, tan of A plus B into tan A into tan B equal to tan A plus B minus tan A minus tan B. और ये बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, आपके कैलकुलेशन को कई जगह रिड्यूस करता है ये। अगर इन दोनों एंगल का सम इस यहाँ पे लिखा हुआ है तो ये रिजल्ट ऐसे ब्रेक होता है। बताने की जरूरत है क्या ये? मैं आपने फॉर्मूला पढ़ा है ना, tan A plus B equal to tan A tan B upon one minus tan A tan B, बस क्रॉस मल्टीप्लाई करके ये लिख दिया। फील आ रहा होगा सबको।
क्या ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाली चीज़ समझ में आ रही है? और इसका यूज़ बहुत जगह होता है आपके कैलकुलेशन को रिड्यूस करने में। क्या ये मेरी बात समझ पा रहे हो सब लोग कि नहीं बताओ? अब जैसे लिखोगे यही आ जाएगा। तो ये रिज़ल्ट भी ध्यान रखिएगा। अच्छा ये किसी ट्रायंगल का मतलब कंडीशनल आइडेंटिटी नहीं, जनरल रिज़ल्ट है। Conditional आइडेंटिटी नहीं है, एक जनरल रिज़ल्ट है जो आपके कैलकुलेशन को रिड्यूस करने में यूज़ होता है। समझ रहे हो कि नहीं मेरी बात? जैसे कहाँ यूज़ होता है उसका एग्जांपल दूँ मैं आपको?
सर मीन्स ये किन्हीं भी दो एंगल से वैलिड है ना?
हाँ किन्हीं भी दो। जैसे एक क्वेश्चन ये पूछा गया एक बार, tan five x, tan three x और टेन टू एक्स का इंटीग्रेशन पूछा गया था। अब सोचो यार, ऐसे इंटीग्रेशन करोगे तो फंस जाओगे, बट इन दोनों एंगल का सम इसके बराबर है कि नहीं है? Two x plus three x equal to five x. तो आप इसको ब्रेक करके क्या लिख सकते हो? Tan five x, tan three x minus tan two x. अब बताओ तीन पार्ट में ब्रेक करके इंटीग्रेशन सॉल्व हो जाएगा कि नहीं? टेन फाइव एक्स का इंटीग्रेशन आप आराम से कर सकते हो, टेन थ्री एक्स का इंटीग्रेशन आप आराम से कर सकते हो, टेन टू एक्स का। ट्रिग्नोमेट्री क्या है ना, ट्रिग्नोमेट्री ऑपरेटर्स क्या है, एज अ टूल्स यूज होते हैं आपके कैलकुलेशन को रिड्यूस करने में। अब इसका इंटीग्रेशन तो आप आराम से लिख दोगे L N sec five x by five, इसका इंटीग्रेशन आराम से लिख दोगे L N sec three x by three, इसका इंटीग्रेशन आराम से लिख दोगे L N sec two x by two plus c. ये है। अब ये यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री यूज हो गई। अब अगर आप ये रिजल्ट डायरेक्ट जानते हैं तो आप आराम से कन्वर्ट करके आंसर लिख देंगे। क्या है मेरी बात समझ पा रहे हो कि नहीं? किसी को कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बोलो, बोलो। पहली वाली आइडेंटिटी एकदम क्लियर हुई? पहले वाले में बस हमने क्या किया, alpha plus beta equal to pi by two में दोनों साइड टेन लेके हमने कहा tan alpha tan beta one है। फिर यहाँ पर हमने इस रिजल्ट को यूज करना है तो अल्फा बीटा एक तरफ ले लिए और फिर दोनों साइड टेन ले लिया, टेन अल्फा टेन बीटा को वन लिख दिया, सीधा सिंप्लीफाई के आंसर आएगा। और यहाँ पर तो सीधा a plus b plus c अगर पाई हो गया तो tan A tan B tan C equal to tan A plus tan B plus tan C, सीधे Conditional आइडेंटिटी लगा दी। बस ये है, है कि नहीं? तो याद है आपने sine square A minus sine square B पढ़ा है, बोलो भाई, अरे हाँ या ना?
Yes sir.
तो इसमें अगर यही लगाओगे तो साइन बीटा प्लस गामा और साइन बीटा माइनस गामा आ जाएगा। अब बीटा प्लस गामा को क्या लिख दोगे? Quick, sine of pi minus alpha. देखो जरा ध्यान से, मतलब जितने आपने Trigonometric Identities के रिजल्ट पढ़े बस वही सब लगाने होते हैं। अब sine alpha pi minus alpha क्या हो जाएगा? साइन अल्फा। तो यहाँ बचेगा साइन अल्फा और यहाँ बचेगा sine of beta minus gamma. अब हमें आंसर बीटा और गामा में चाहिए तो इस अल्फा को फिर से चेंज करके लिख दो, क्या? Sine of pi minus beta plus gamma. देख लीजिए कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताइए, मेरे हिसाब से नहीं आ रहा होगा।
बोलो भाई सब लोग। अब ये बन जाएगा Sine alpha, ये बन जाएगा sine of beta plus gamma, और ये बन जाएगा sine of beta minus gamma.
Yes sir.
बोलो, अब sine C plus, बस बस, ये बन जाएगा टू साइन, नहीं नहीं, two sine beta cos gamma ना।
Two sine A sine B बन जाएगा।
तो आंसर क्या आएगा? Two sine alpha sine beta and cos gamma, यही आ रहा होगा। देखो दिखा कि नहीं सबको बताओ। तो अब ये वही हो गई ट्रिग्नोमेट्री, जो रिजल्ट आपने पढ़े आइडेंटिटीज वाले, वही रिजल्ट लगा के आपने इसको सिंप्लीफाई कर दिया। क्योंकि आपको कंडीशन दी थी कि alpha plus beta plus gamma pi दिया हुआ है, तो उसी हिसाब से आपने इसको कन्वर्ट कर लिया। बस यही है आइडेंटिटीज में आपको, बस Conditional Identities में आपको ट्रिग्नोमेट्री के रिजल्ट लगा के अपनी कंडीशनल आइडेंटिटी को सिंप्लीफाई करना होता है। बस रिजल्ट्स में कौन से, two sine A sine B sine C plus sine D sine two A sine two B, बस यही सारे रिजल्ट लगाने होते हैं। बताओ इनमें से किसी एक को प्रूफ कर लूं क्या, कौन सा प्रूफ कर दूं बताओ? इन चारों में से किसी लास्ट वाला कर दें?
लास्ट वाला सर।
आओ चलो लास्ट वाला हम लोग प्रूव कर लेते हैं। सबसे पहले cos C plus cos D लगाते हैं। चलो आओ, ये हमें किसी ट्रायंगल के अंदर प्रूव करना है। आप देखिए in triangle A B C, तो सबसे पहले हम ले लो cos A plus cos B plus cos C। तो cos A plus cos B में रिजल्ट लगाओ, तो two cos A plus B by two into cos A minus B by two. अच्छा यहाँ पर आ गया cos C। अच्छा A plus B by two जो है वो pi by two minus C by two हो जाएगा, और cos of pi by two minus theta कितना होता है, साइन थीटा। तो cos of, ये कैसे लिख रहा हूं मैं, समझ में आ गया होगा सबको। अच्छा यहाँ पे c को हमें c by two में ब्रेक करना और वो भी साइन में, तो one minus two sine square C by two हो जाएगा। अब इससे और इससे two sine C by two common आएगा, अंदर क्या बचेगा, cos of A minus B by two और minus sine C by two और प्लस वन। चूंकि हमें ए और बी फिर से चाहिए तो हम सी बाई टू को क्या लिख सकते हैं, pi by two minus A plus B by two, और sine of pi by two minus theta क्या हो जाता है, कॉस थीटा। तो two sine C by two cos of A minus B by two और plus cos of A plus B by two. अब ये फिर से रिजल्ट हो गया, cos A by two minus B by two plus cos A by two plus B by two. इसको हम लिख देंगे क्या, two sine A by two sine B by two और two sine C by two multiply कर देंगे तो ये फोर हो जाएगा, और साइन सी बाई टू और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है वन। देखो ये रिजल्ट प्रूव हो गया कि नहीं बताओ। जिनका, जिन्होंने पूछा था उनको समझ में आया क्या किया, बोलो भाई।
जिन्होंने पूछा था उनको समझ में आया भाई।
Yes sir.
भाई यहाँ पे साइन कॉस, यहाँ पे साइन कॉस और साइन ए प्लस बी के फॉर्मूले में sine A into cos B, cos A into sine B आता है, तो दोनों को स्क्वायर कर दो। तो sine A plus cos B का whole square equal to A square और sine A sorry sine B plus cos A का whole square equal to B sorry B square, दोनों को ऐड कर दो तो sine square A plus cos square A one हो जाएगा, cos square B plus sine square B one हो जाएगा और साथ में two sine A cos B plus cos A sine B, ये वैल्यू आ जाएगी A square plus B square. अब मेरे हिसाब से बताने की जरूरत नहीं है। तो साइन ए प्लस बी का रिजल्ट कितना आ जाएगा, A square plus B square minus two by two. बोलो क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है, ये बताओ। क्लियर हुआ कि नहीं भाई? कोई कंफ्यूजन है, डाउट आ रहा हो तो बोलो। समझ गए सब लोग? गुड। ऐसे अगले वाले में बताओ, cos of alpha minus beta के लिए क्या करोगे? अगले वाले में बताओ cos of alpha minus beta के लिए क्या करोगे? अब ये क्या बनेगा, cos alpha cos beta sine alpha sine beta. अभी भी दोनों को स्क्वायर करके क्या करेंगे, क्विक, अभी भी दोनों को स्क्वायर करके क्या करेंगे भाई, ऐड कर देंगे कि नहीं बताओ?
Yes sir.
जैसे ऐड करोगे cos square plus sine square one, cos square plus sine square plus one और plus cos two cos alpha minus beta equal to A square plus B square. अभी भी आंसर सेम आ रहा है कि नहीं बी? बोलो,
Yes sir.
नहीं समझे ये बात, बताओ, कर लोगे कि नहीं? सीधा दोनों साइड क्या ले लेंगे बताओ,
टैन ले लेंगे।
टैन ले लेंगे सर।
तो ये पाई बाई फोर आ जाएगा। यहाँ से क्या आएगा, tan A minus tan B upon one plus tan A tan B is equal to one, cross multiply कर दो तो यहाँ से आएगा tan A minus tan B equal to one plus tan A tan B. यहाँ से आ जाएगा tan A minus tan A tan B और minus tan B equal to one. यहाँ से क्या कॉमन आ रहा है, टेन ए, अंदर क्या बच रहा है, वन माइनस टेन बी बच रहा है कि नहीं? और यहाँ से अगर आप वन कॉमन कर लो और अंदर आ जाएगा minus tan B plus one, तो यहाँ पे वन ऐड कर दो। अब ये आ गया वन प्लस टेन ए और one minus tan B equal to two आ रहा है शायद, देखो सही है कि नहीं?
अब ये रिज़ल्ट आप अपने दिमाग में अगर रख पाओ तो इसको एज अ रिज़ल्ट रख सकते हो कि अगर कहीं भी ए प्लस बी का सम पाई बाई फोर हो तो ध्यान रखना one plus tan A into one plus tan B का प्रोडक्ट हमेशा टू होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिज़ल्ट है बड़े बड़े कैलकुलेशन सिंप्लीफाई कर देता है। बस यहाँ पर बी की जगह क्या लिखा गया है? बोलो। यहाँ पे बी की जगह क्या लिखा है? माइनस बी तो रिज़ल्ट तो सेम ही रहेगा ना, बोलो भाई। नहीं समझे। तो अगर दो एंगल का सम पाई बाई फोर है तो वन प्लस टेन ए और वन प्लस टेन बी का प्रोडक्ट किसके बराबर होता है? टू। ये रिज़ल्ट समझ में आ रहा सबको कि नहीं बताओ? और ये रिज़ल्ट ऐसे ही प्रूफ किया होगा जैसे अभी आपने ये वाला प्रूफ किया।
Yes
देखो ए यहाँ पे वन प्लस टेन की पावर फोर्टी फोर डिग्री आएगा ना A plus B pi by four, ऐसे एक और टर्म आएगा A plus B pi by four तो होगा क्या? One plus tan one degree, one plus tan two degree, one plus tan three degree, dot dot dot. अगर आप ध्यान से देखो तो one plus tan forty two degree, one plus tan forty three degree, one plus tan forty four degree और one plus tan forty five degree अलग कर दो। ये टोटल कितने पेयर हैं? ट्वेंटी टू पेयर हैं कि नहीं है? तो यहाँ पे सम टू की पावर ट्वेंटी टू आएगा और एक टू ये रहा, तो आंसर आ गया टू की power twenty three, answer is twenty three. क्या ये लॉजिक सबको समझ में आया? बस ये बताओ मुझे भाई। इसमें हर बार दो दो के पेयर में टू टू वैल्यू होती जाएगी कि नहीं? तो टोटल फोर्टी फोर टर्म्स हैं, दो दो के कितने पेयर बनेंगे? Twenty two. नहीं समझे कहानी, बताओ। और एक ये फोर्टी फाइव वाला है। अरे बोलो भाई, मेरे हिसाब से समझ गए होंगे सब लोग, नहीं समझे तो बताइए। समझ में आया सबको कि नहीं बताओ भाई?
Yes sir.
Good. अब ये वाला जरा करो, देखें इसमें क्या करते हो। इसमें क्या है कि ट्रिग्नोमेट्री ऑपरेटर्स को इक्वेशन के फॉर्म में पूछ दिया गया और इक्वेशन के हिसाब से आपको रिजल्ट निकालना है। देखें जरा क्या करोगे। टाइम नहीं लगेगा बेटा। देखो अगर हमसे ये कहा गया है, अब ध्यान से देखिए, पहले थ्योरी ऑफ इक्वेशन का concept, if roots alpha beta gamma है तो इक्वेशन होती है x sum of root into x square plus दो दो का प्रोडक्ट, याद आ रहा है कि नहीं ये कुछ?
यस सर ये
और फिर तीन तीन का प्रोडक्ट इक्वल टू ज़ीरो। अगर रूट ये है तो इक्वेशन ये होती है, याद आया कि नहीं? अब अगर उस हिसाब से चलो तो हमें रूट क्या दिए हुए हैं?
पी और क्यू tan alpha tan beta tan
नहीं नहीं, tan alpha tan A tan B tan C, tan A tan B tan C root है। तो हमें क्या क्या चाहिए बताओ? हमें चाहिए tan A plus tan B plus tan C, इस पर दिमाग लगाएँगे। हमें चाहिए टेन ए टेन बी, बोलो, plus tan B tan C plus tan C tan A, इस पे दिमाग लगाएँगे। और हमें चाहिए टेन ए टेन बी और टेन सी, तीन चीजें चाहिए। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि एक ट्रायंगल ए बी सी है तो उसके अंदर आपने पढ़ा है ना कि tan A plus tan B plus tan C equal to किसके बराबर होता है? Quick, tan A plus tan B plus tan C के। ये ओके हो सब लोग की नहीं? अच्छा, हमें दिया क्या क्या है भाई?
यस सर
तो ये दोनों वैल्यू तो बराबर हो गई, तो जो ये होगी वही होगी। अब हमें दिया हुआ है क्या कि sine A plus sorry sine A sine B sine C का product, sine A sine B sine C का प्रोडक्ट पी है, और कॉस ए कॉस बी और कॉस सी का प्रोडक्ट क्यू है। दोनों को डिवाइड करेंगे तो वहाँ, तो यहाँ से tan A tan B tan C कितना हो जाएगा?
तो P upon Q tan A tan B tan C का हो जाएगा।
पी अपॉन क्यू। तो इसका मतलब ये भी पी अपॉन क्यू हो गया और ये भी पी अपॉन क्यू हो गया।
P upon Q
दो बातें तो खत्म हो गई। अब हमें सिर्फ दो दो के प्रोडक्ट का सम चाहिए। अब हमें सिर्फ दो दो के प्रोडक्ट का सम चाहिए, हाँ या ना? अब याद होगा आपने इसका रिजल्ट पढ़ा है cos of A plus B plus C upon cos A cos B cos C minus one. याद करो, याद आया? ये पढ़ा है कि नहीं आपने? कैसे सोचो, बोलो। आपने पढ़ा था ना cos of A plus B plus C का formula, cos A cos B cos C one minus tan A tan B plus tan B tan C one minus S two. याद आ रहा है सबको कि नहीं बताओ? ये मैंने बताया है आपको क्लास में यार। अब अगर आप इसकी वैल्यू लिखोगे तो क्या लिखोगे? दिस, ये डिवाइड कर दोगे और सबको एक तरफ इधर ले आओगे। सॉरी वन माइनस होता है ना ये, लिख दिया। बोलो भाई, नहीं समझे आप लोग? अरे बताओगे कुछ? अरे बोलो भाई, समझे कि नहीं ये रिजल्ट? हाँ या ना?
Yes sir.
अब बताओ A plus B plus C कितना दिया हुआ है?
ट्रायंगल के अंदर a plus b plus c कितना दिया हुआ है? क्विक
सर पाई दिया हुआ।
पाई तो ये वैल्यू निकाल लो। One minus cos pi is minus one और cos A cos B cos C कितना दिया हुआ है?
क्यू.
क्यू तो क्या ये value one plus q by q आ गई?
यस सर.
अब ये भी आ गया, ये भी आ गया, ये भी आ गया तो क्या क्यूबिक लिख सकते हो आप?
यस सर अब लिख
क्या लिखोगे क्यूबिक बताओ? X cube minus p by q into x plus one plus q by q into x और minus p by q equal to zero. अब आंसर बताओ। Q x cube minus p x square plus one plus q into x minus p equal to zero. है कोई ऑप्शन? बोलो। Q x cube minus p x square, ये रहा बी आंसर हो गया। देखा, समझ में आया कि नहीं? बोलो भाई।
यस सर आ गया।
कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? कहाँ से क्या चीज सोची? तीन तीन का प्रोडक्ट और सम तो सेम होगा तो वो डायरेक्ट निकाल लिया। दो दो के प्रोडक्ट के लिए ये रिजल्ट लगा दिया। ये रिजल्ट भी मैंने आपको बताया है एक्चुअली बाय यूजिंग this. नहीं समझ रहे हो मेरी बात? बोलो भाई।
समझ गया सर।
डबल एंगल वाले फॉर्मूले प्रोडक्ट।
आप देखो, मैं देखो इसमें क्या है, सबसे पहले इन दोनों टर्म्स को सिंप्लीफाई करेंगे, यही ना, यही आप अब देखो कैसे करते हैं। Two cos square beta sine square beta को तो टच भी नहीं करना। अच्छा यहाँ पे क्या है, four cos alpha plus beta है, यहाँ पे है साइन अल्फा, यहाँ है साइन बीटा। इसको आप ब्रेक करके लिख सकते हो two cos square alpha plus beta minus one. अब इन दोनों से क्या कॉमन आ रहा है, क्विक जल्दी बोलो। इन दोनों से क्या two cos alpha plus beta common आ रहा है? जल्दी हाँ ना जवाब दो। यहाँ पे बचेगा two sine alpha sine beta, देखो जरा ध्यान से, और यहाँ पे एक कॉस अल्फा प्लस बीटा बचेगा, देख लो। अच्छा कॉस अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला होता है cos alpha cos beta minus sine alpha sine beta. देखते जाना, कोई कंफ्यूजन हो तो बताना। तो ये बनेगा two cos alpha plus beta, यहाँ पे बन जाएगा कॉस अल्फा कॉस बीटा और plus sine alpha sine beta, देख लेना आराम से। अच्छा ये आ गया two sine square beta minus one, ये आ गया two cos alpha plus beta, ये बन गया cos of alpha minus beta. अच्छा cos alpha plus beta cos alpha minus beta का फॉर्मूला क्या होता है, क्विक बोलो। ये हो जाता है cos square alpha minus sine square beta. तो यहाँ से क्या आया, कॉस स्क्वायर अल्फा, बोलो हाँ या ना, और एक साइन स्क्वायर कैंसिल हो गया। देखो भाई कैलकुलेशन ठीक है ना एकदम, किसी को कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताओ।
Yes sir.
कॉस स्क्वायर अल्फा आ गया और साथ में क्या आ गया यहाँ से,
Plus sine square beta.
Plus sine square beta और माइनस वन आ गया, दिख रहा है कि नहीं? तो जैसे आप इसको लिखोगे तो ये क्या बन जाएगा, Cos square alpha plus sine square beta और माइनस वन। देखो सही है ना ये? हम्म। एक सेकंड, ये दोनों टू और टू भी आएँगे ना तो ये और ये हो जाएगा कैंसिल। अभी ठीक है। टू भी तो मल्टीप्लाई होगा ना तो ये आ जाएगा two cos square alpha minus one, यही आपका कॉस टू अल्फ़ा बन जाएगा। दिख रहा है कि नहीं बताओ? अब यहीं पे बीटा एंगल आपको कुछ दे देता तो उसके हिसाब से आप कैलकुलेट कर लेते हैं। कई तरीके हैं, आप चाहो तो पहले two cos A, two sine A sine B का फॉर्मूला लगा के भी कॉमन कर सकते हो, बट इन जनरल इसको ओपन करो अल्फ़ा प्लस बीटा के टर्म में, तो उससे क्या होगा आपका कैलकुलेशन कम हो जाएगा हमेशा। बाकी लोगों को समझ में आया मैंने क्या मतलब? ये तो पेयर ही बनाने थे। तो सबसे पहले sine square thirty nine degree को ले लो किसके साथ, साइन स्क्वायर नाइन डिग्री के साथ, और sine square forty eight degree को ले लो किसके साथ, साइन स्क्वायर एटीन, क्योंकि हमें साइन थर्टी यूज करना है ना सब जगह। और कॉस स्क्वायर नहीं नहीं वन माइनस इसी को कर दो, हाँ इसी को कर दो ना, तो one minus cos square twelve degree ना, और इसके साथ किसको ले लो, sine square twenty one degree. अभी सही है ना? अच्छा इसमें साइन ए प्लस बी लगाओगे, इसमें sine A plus B A minus B लगाओगे, इसमें कॉस वाला लगा देंगे, तो ये बन जाएगा साइन ए प्लस बी मतलब फोर्टी एट डिग्री ना, और साथ में साइन थर्टी डिग्री। बोलो भाई सही लिख रहा हूँ मैं? ये बन जाएगा साइन ए प्लस बी मतलब सिक्सटी, हाँ या ना? नहीं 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 सिक्सटी सिक्स आएगा, देखो अब सही लिखा है।
यस सर ये।
और साथ में शायद साइन ए माइनस बी करोगे तो थर्टी आएगा, बोलो अरे हाँ या ना। हम्म और ये बन जाएगा one minus cos A plus B करोगे तो कितना आएगा थर्टी थ्री, और ए माइनस बी करोगे तो कितना आएगा बोलो नाइन डिग्री। अरे हाँ या ना। अब साइन थर्टी पूरे से कॉमन कर लो तो वन बाई टू पूरे से कॉमन आ जाएगा, अंदर क्या बचेगा sine sixty six degree plus sine forty eight degree, और यहाँ आ जाएगा one minus cos thirty three degree और साइन नाइन डिग्री। अब इसमें जरा two sine C plus sine D का फॉर्मूला लगा दो, तो two sine C plus D, C plus D कितना हो जाएगा दस सौ एक सौ वन वन फोर, और one one four by two करोगे तो कितना आ जाएगा सिक्सटी टू डिग्री। फिर कॉस ऑफ करोगे तो कितना आ जाएगा बताओ, ए माइनस बी तो छः और दो आठ अठारह नाइन डिग्री आ जाएगा। देखियो जरा क्या सही लिख रहा हूँ मैं यहाँ तक।
फिफ्टी सेवन होगा फिफ्टी सेवन.
अच्छा फिफ्टी सेवन आएगा।
सर वो सिक्सटी टू नहीं होगा सर।
हाँ sorry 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 अभी ठीक है तो देखो। नहीं।
Yes sir.
अच्छा यहाँ पर ये शायद आएगा कॉस नाइन हाँ गलत बोली। अब तो ये आराम से कैंसिल हो रहा है, सही है आंसर फिर तो। कॉस थर्टी थ्री डिग्री ये आ जाएगा और वो तो बस पेयर वाली बात है, कोई भी दो पेयर लोगे तो आंसर आ जाएगा नाइन डिग्री। ये और ये आपस में कैंसिल हो रहे हैं, टू टू कैंसिल हो रहा है, आंसर वन आ रहा है, एकदम सही है आंसर। हाँ भाई देखिए आंसर इसका वन आ रहा है, कोई कंफ्यूजन हो तो बताओ। पेयर समझ में आया? सीधे आइडेंटिटी वाले फॉर्मूले लगाने थे, देखो। बोलिए भाई, कॉस थर्टी थ्री डिग्री और साइन फिफ्टी सेवन डिग्री सेम है, बस सेम है कि नहीं है बताओ। इसी को कैंसिल करके आपने अपना आंसर लिख दिया। देख लीजिए कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताइए। चलो देखो क्या था, two sine two degree, four sine four degree, six sine six degree से लेके अगर आप लिखोगे one seventy two sine one seventy two degree, ध्यान से देखते जाना आप, one seventy six sine one seventy six degree और वन एट्टी साइन वन एट्टी ऐसे ही रहने दो। पहले हम ये सम एस वन मान लेते हैं, इसी सम को रिवर्स करके लिख दो जरा, इसी सम को रिवर्स करके लिख दें। इसके बाद एक टर्म और आएगा ना यहाँ पे, 178 साइन 178 डिग्री तक जाएगा। हाँ इसी को रिवर्स करना, यहाँ वन शायद 176, यहाँ 176 78, यहाँ शायद 174 आएगा क्या? दो दो का गैप चल रहा है ना बेटा। हम्म अब इसी को जरा रिवर्स करके लिखो तो 178 साइन 178 डिग्री, 176 साइन 176 डिग्री, 174 साइन 174 डिग्री से लेके 6 sine 6 degree, 4 sine 4 degree. समझ में आया मैंने क्या किया और क्यों किया, बोलो? और 2 साइन 2 डिग्री। अब बताओ ये दोनों एंगल सेम होते हैं, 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 और इन दोनों का सम 180, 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 180, 180। तो जैसे ही आप दोनों को ऐड करोगे तो टू एस वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 180 common, sine two degree sine four degree से लेके कहाँ तक bit, sine 178 degree. Total कितने टर्म्स हैं क्विक, क्या ये एपी में आ गए? अल्फा हो गया टू डिग्री, बीटा हो गया टू डिग्री, और एन बस बताओ कितना हो गया क्विक, एन कितना हुआ जल्दी,
Forty forty four.
हम्म फोर्टी फोर टर्म्स हैं ये। One seventy eight minus two by two plus one क्या करते हो यार कभी कभी ना तुम लोग? कितने बचे terms one seventy six by two plus one देखो। अरे हाँ या ना? बोलो भाई, क्या ये एट्टी एट टर्म्स हैं?
Yes sir.
Plus one करोगे तो एट्टी नाइन टर्म्स आएँगे कि नहीं, ये बताओ। टोटल नाइन्टी टर्म्स थे, एक एक ही टर्म तो हटाया है मैंने भाई। अब सीधा फॉर्मूला लगा दो, याद है formula? Sine n beta by two upon sine beta by two into sine alpha plus n minus one into beta by two. देख लो आराम से। अब ये 90 बचा यहाँ पर और साथ में ये बचा साइन 89 डिग्री और ये बचा साइन 1 डिग्री। देखना आराम से, बोलो। और ये बचा साइन 90 डिग्री, साइन 91 हो गया और 89 मिला के ये बन गया कॉट, तो 90 into cot one degree answer आ गया। दिखा सबको कि नहीं बताओ? मैंने जो एम बताया था वो समझे? यहाँ से बस वो कोफिशिएंट हटाने थे मुझे, जैसे वो सारे कोफिशिएंट हटे सीधा सिंप्लीफाई करके हमने अपना आंसर लिख दिया। देख लीजिए कोई कंफ्यूजन आ रहा अगर थी अगर थीटा की वैल्यू ज़ीरो से पाई, हाँ थीटा की वैल्यू अगर ज़ीरो से पाई बाई फोर है तो टेन थीटा की वैल्यू ज़ीरो से वन के बीच में होगी और कॉट थीटा की वैल्यू वन से इनफाइनाइट।
नहीं सर थोड़ा रुक। सर बी ऑप्शन।
बस ये हिंट है इस क्वेश्चन की। अब आप सारे एक्सप्रेशन के बारे में अपना एनालिसिस कर सकते हैं। हम्म, अब आप सारे एक्सप्रेशन के बारे में अपनी एनालिसिस कर सकते हैं। सही है। टी वन क्या दिया हुआ है देखो, टेन थीटा की पावर टेन थीटा मतलब वन से लेस नंबर की पावर वन से लेस। टी टू क्या दिया हुआ है, टेन थीटा की पावर कॉट थीटा मतलब नंबर वन से छोटा और उसकी पावर वन से बड़ी है। टी थ्री क्या दिया हुआ है, कॉट थीटा की पावर टेन थीटा, इसका मतलब नंबर वन से बड़ा है और उसकी पावर वन से छोटी है। और टी फोर क्या दिया हुआ है, कॉट थीटा की पावर कॉट थीटा मतलब नंबर वन से बड़ा है उसकी पावर भी वन से बड़ी है। तो पहली बात जो नंबर वन से बड़ा है वो तो सबसे आगे होगा, बोलो। तो सबसे बड़ा नंबर क्या होगा बताओ, बोलो भाई, सबसे ग्रेटर नंबर क्या होगा,
सर टी फोर होगा।
सबसे ग्रेटर नंबर क्या होगा भाई, टी फोर।
टी फोर होना चाहिए सर।
बस तो सीधा आंसर बी तो ऐसे ही टिक हो जाएगा, बोलो, क्योंकि बी एक ऑप्शन है जिसमें टी फोर सबसे बड़ा है, तो आंसर तो सीधा ही टिक कर दोगे। अब अगर सारे ऑप्शन चेक करने तो टी फोर टी थ्री से बड़ा होगा क्योंकि यही दोनों नंबर वन से बड़े हैं, बोलो भाई।
हाँ या ना? अब बताओ, इन दोनों में ग्रेटर क्या होगा? भाई वन से छोटे नंबर में अगर पावर बड़ी हो जाएगी, वन से छोटे नंबर में अगर पावर बड़ी हो जाएगी तो नंबर छोटा हो जाएगा कि नहीं?
एक मिनट नहीं सर। सर ठीक।
तो इसके बाद टी वन आएगा, फिर T to आएगा।
Yes sir yes sir yes sir.
ये आंसर हो गया। दिखा कि नहीं? भाई ये दोनों तो वन से बड़े हैं। तो वन से बड़े नंबर में अगर पावर भी वन से बड़ी होगी तो नंबर सबसे बड़ा हो जाएगा। तो टी फोर टी थ्री से बड़ा होगा। ये दोनों छोटे होंगे, श्योर है। और अगर आप वन से छोटे नंबर की पावर बढ़ाते हैं तो नंबर छोटा होता जाता है, याद है कि नहीं? तो इसका मतलब ये सबसे छोटा होगा, ये उससे बड़ा होगा, फिर ये होगा, फिर ये होगा। तो आंसर बी सही हो गया। दिखा कि नहीं इनइक्वलिटी बोलो। तो ये तो आपको पता है sine cos tan cosec sec cot. Sine की domain all real range minus one से वन। ये एक पीरियोडिक ग्राफ होता है जिसका पीरियड होता है टू पाई और इसका रफली ग्राफ ऐसे बनता है और ये पूरी वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में होती है। समझ में आया? मतलब अगर कहीं लिखा हो sine x is equal to two तो आप सीधे लिखेंगे एक्स का कोई सोल्यूशन पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि ये सोल्यूशन तभी पॉसिबल है, एक्स इज़ पॉसिबल कब? जब ए की वैल्यू किसके बीच में होगी? माइनस वन से वन। क्यों? क्योंकि अगर ए माइनस वन से वन के बीच में नहीं है तो इसके रेंज से बाहर हो जाएगा। ये एक पीरियोडिक ग्राफ होता है, ये बात सबको समझ में आ रही है? अच्छा ये ज़ीरो कहाँ कहाँ होता है बताओ? ये ज़ीरो कहाँ कहाँ होता है? मतलब साइन एक्स की वैल्यू ज़ीरो है तो एक्स क्या होगा? एन पाई होगा कि नहीं? बोलो जल्दी। पाई के मल्टीपल पे ये ज़ीरो होता है कि नहीं बताओ? Quick
Sir screen share.
X N pi होगा कि नहीं? स्क्रीन शेयर हो रही है भाई। नहीं हो रही क्या?
हो रही सर हो रही।
हाँ।
हो रही है।
हो रही है। देखो ग्राफ से दिख रहा है ना साइन एक्स ज़ीरो कहाँ कहाँ होता है? एन पाई पे। दिखा कि नहीं सबको बताओ? अच्छा अब बताओ साइन एक्स वन कहाँ कहाँ होता है? पाई बाई टू पे फिर फाइव पाई बाई टू पे, यानी कि टू एन पाई चूँकि पीरियड है और एक वैल्यू पाई बाई टू तो two n pi plus pi by two पे। अच्छा साइन एक्स माइनस वन कहाँ कहाँ होता है? बोलो two n pi minus pi by two. ये तीन Trigonometric Equations के जनरल रिज़ल्ट हैं जो मैंने ग्राफ से निकाले हैं। इसका पीरियड टू पाई होता है, इसलिए इसमें हमने टू पाई ऐड कर दिया क्योंकि हर बार एक वैल्यू टू पाई इंटरवल के बाद रिपीट करेगी। दिख रहा है कि नहीं? और ज़ीरो ज़ीरो टू पाई सारे एन पाई पे ज़ीरो आएगा। तो ये ट्रिग्नोमेट्री में साइन का ग्राफ देखकर तीन अलग से रिज़ल्ट बनाए गए जिनको आप डायरेक्ट यूज़ करेंगे। ये ग्राफ पीरियोडिक होता है, इसका पीरियड कितना होता है? टू पाई। हाँ या ना? और साइन एक्स का सोल्यूशन तभी पॉसिबल है जब उसके सामने की वैल्यू किसके बीच में हो? माइनस वन से वन। अदरवाइज़ उस इक्वेशन का सोल्यूशन पॉसिबल नहीं है। क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है? बोलिए। सेम। अब हम बात करते हैं किसकी? कॉस एक्स की। किसकी बात करते हैं भाई?
कॉस एक्स की। तो कॉस एक्स और साइन एक्स में ज़्यादा अंतर तो है नहीं। बोलो भाई। तो कॉस एक्स की वैल्यू भी all real number domain x minus one से वन के बीच की वैल्यू और पीरियड टू पाई तो कॉस का ग्राफ भी यही हो गया। है कि नहीं? अच्छा इस ये ग्राफ ऑड होता है कि नहीं? ये ऑड फ़ंक्शन है कि नहीं बोलो? इंफॉर्मेशन ध्यान रखिएगा। क्यों? क्योंकि sine of minus x is equal to minus sine x होता है। और ये ग्राफ देखो ओरिजिन के अबाउट सिमेट्रिक है कि नहीं? बोलो।
यस।
ये सब छोटी छोटी इंफॉर्मेशन है जो कि ध्यान रखने वाली है, कई जगह यूज़ हो जाता है। अच्छा अब कॉस एक्स का ग्राफ अगर देखो तो ये इवन ग्राफ है कि नहीं है बताओ? क्यों? क्योंकि ये किसके अबाउट सिमेट्रिक है? वाई एक्सिस के। तो ये इवन फ़ंक्शन हो गया कि नहीं बोलो? और होना भी चाहिए क्योंकि कॉस ऑफ़ माइनस एक्स किसके बराबर होता है? कॉस एक्स के। और ये किसके अबाउट सिमेट्रिक है? सिमेट्रिक अबाउट वाई एक्सिस अच्छा कॉस एक्स ज़ीरो कब होता है? Pi by two three pi by two minus pi by two minus three pi by two मतलब एक्स जो है वो ऑड मल्टीपल ऑफ़ ये है। समझ गए? समझ गए? इसके बाद zero zero two pi four pi तो अगर कॉस एक्स की वैल्यू वन है तो एक्स क्या होगा? Two n pi n belongs to Z अच्छा कॉस एक्स अगर माइनस वन होगा तो ऑड मल्टीपल ऑफ़ पाई हो जाएगा पाई थ्री पाई और ये सोल्यूशन आप क्वेश्चंस में डायरेक्ट यूज़ करते हैं। जैसे साइन एक्स ज़ीरो हो तो एन पाई लिख दोगे कॉस एक्स ज़ीरो हो तो two n plus one into pi by two लिख दोगे। है कि नहीं? क्या है सोल्यूशन सेट आपको समझ में आ रहा है? बोलिए। ग्राफ देखकर ये सोल्यूशन सेट आपको समझ में आया कि नहीं? कोई कंफ्यूजन और इसका पीरियड टू पाई होता है तो एक बार जो सोल्यूशन ज़ीरो से टू पाई में आएगा, वही सोल्यूशन आगे रिपीट करने लगे। ये इन्फॉर्मेशन यहाँ तक एकदम क्लियर है, बोलो।
सर साइन एक्स का जो ग्राफ है सर उसमें सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन एक बार फिर से समझा दीजिए।
हम्म। जैसे ओरिजिन से ऊपर चलोगे तो ये ऐसे जा रहा है ओरिजिन के नीचे चलोगे तो ऐसे जा रहा है तो सिमेट्रिक ओरिजिन के अबाउट ही है ना। ऑड फ़ंक्शन किसके अबाउट सिमेट्रिक होता है? ऑड फ़ंक्शन किसके अबाउट सिमेट्रिक होता है? ये तो फ़ंक्शन में पढ़ा होगा ना। ऑड फ़ंक्शन ओरिजिन के अबाउट सिमेट्रिक होता है ना ओरिजिन से ऊपर जितना प्लस होता है उतना ही माइनस हो जाता है।
ओके सर
समझ गए? और ये वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक है, दिख रहा होगा।
यहाँ तक सारी इंफॉर्मेशन क्लियर है भाई। और ये डायरेक्ट रिज़ल्ट है, जिनको दिमाग में रखिएगा, ग्राफ से देख के ही मैंने रिज़ल्ट लिखे हैं। गुड, अब इस पे आओ। Y equal to tan x का ग्राफ, ये ये ग्राफ कैसा है? टेन ऑफ़ माइनस एक्स जो है वो माइनस टेन एक्स होता है, मतलब ऑड ग्राफ है कि नहीं? यानी किसके अबाउट सिमेट्रिक है? बोलो। क्विक ओरिजिन।
अबाउट होता है।
अच्छा, इसकी डोमेन, इसमें भाई टेन एक्स को आप क्या लिखते हो? Sine x by cos x, तो कॉस एक्स ज़ीरो नहीं हो सकता। अभी आपने पढ़ा कॉस एक्स ज़ीरो कहाँ होता है? Odd multiple of pi by two पे। इसका मतलब इसकी डोमेन में और सारे रियल नंबर आएँगे, मगर odd multiple of pi by two नहीं आएगा। इसीलिए टेन का graph odd multiple of pi by two पे डिफाइन नहीं होता। ये बात सबको समझ में आई, क्योंकि वहाँ पे कॉस एक्स क्या हो जाता है? ज़ीरो। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? बोलो। अरे हाँ या ना? क्या ये बात आप सभी को समझ में आ रही है? बोलिए। अच्छा, अब अगर कहीं tan x equal to zero लिखा हो तो ये तो बताने की ज़रूरत नहीं, x equal to n pi होगा, दिख रहा होगा सबको। Zero pi two pi minus pi. बोलिए भाई, ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है कि नहीं? और इसका पीरियड कितना होता है? इस ग्राफ का पीरियड कितना होता है? पाई। इस ग्राफ का पीरियड कितना होता है? पाई। तो यहाँ पर जो भी सोल्यूशन सेट होगा वो पाई इंटरवल के बाद चेंज होता चला जाएगा। देख लीजिए, कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताओ। यहाँ तक ओके हो? अच्छा, इसके बाद जैसे ही रेसिप्रोकल की बात करेंगे, कॉट एक्स की बात करेंगे, तो कॉट एक्स को आप क्या लिखते हैं? बोलो। Cos x by sine x, तो इसकी डोमेन में साइन एक्स ज़ीरो नहीं होना चाहिए। साइन एक्स कहाँ ज़ीरो होता है? एन पाई, तो इसका मतलब एन पाई इसकी डोमेन से हट जाएँगे। रेंज में सारे रियल नंबर आएँगे और ये भी पीरियोडिक ग्राफ होगा टेन एक्स की तरीके, तो इसका पीरियड भी पाई होगा। देखो कॉट एक्स का ग्राफ दिखा। अब ये ग्राफ किसी भी एक्सिस के अबाउट या ओरिजिन के अबाउट सिमेट्रिक नहीं, क्योंकि कॉट ऑफ़ दिखा भाई ये किसी भी एक्सिस के, वो क्या ये ग्राफ ओरिजिन के अबाउट सिमेट्रिक है? तो कॉट ऑफ़ माइनस एक्स करोगे तो क्या ये माइनस कॉट एक्स आ जाएगा? इसका मतलब ये ऑड फंक्शन है कि नहीं? क्विक जवाब दो। तो ये किसके अबाउट सिमेट्रिक है? बोलो। अबाउट ओरिजिन। तो इसके लिए बस ये ध्यान रखना कि साइन एक्स की वैल्यू कभी ज़ीरो नहीं होनी चाहिए, मतलब एक्स जो है वो एन पाई नहीं होना चाहिए, एक्स जो है वो एन पाई नहीं होना चाहिए इस पूरे ग्राफ में, उसको आप यूज नहीं कर सकते। क्या कॉट का ग्राफ आपके दिमाग में सेट हुआ? बोलो। बस टेन के ग्राफ को रेसिप्रोकल किया, जहाँ ये ज़ीरो आ रहा था वहाँ ये इनफाइनाइट चला जाएगा, जहाँ ये इनफाइनाइट आ रहा था वहाँ ये ज़ीरो आ जाएगा। देखो और ये ग्राफ अगर इंक्रीजिंग है तो वन बाई एफ़ एक्स करोगे तो डिक्रीजिंग हो जाएगा। मतलब एक कॉन्सेप्ट ये भी है कि अगर आपको y equal to F x से y equal to one by F x बनाना और ये ग्राफ आप जानते हैं तो जहाँ ये ग्राफ इंक्रीजिंग होगा, वहाँ ये ग्राफ क्या बन जाएगा? डिक्रीजिंग। जहाँ ये ग्राफ डिक्रीजिंग होगा, वहाँ ये ग्राफ क्या हो जाएगा? इंक्रीजिंग। जहाँ पर एफ़ एक्स ज़ीरो टेंड कर रहा होगा, वहाँ पर एफ़ एक्स इनफाइनाइट टेंड करने लगेगा। और जहाँ पर एफ़ एक्स इनफाइनाइट टेंड कर रहा होगा, वहाँ पर वन बाई एफ़ एक्स क्या टेंड करने लगेगा? ज़ीरो। ये है रीजन। और जहाँ पर एफ़ एक्स ज़ीरो होगा, वो सारे point one by F x के लिए नॉट डिफाइंड हो जाएँगे। ये बताने की ज़रूरत नहीं है। उसी के हिसाब से आप ग्राफ बना देंगे। जैसे सपोज़ मैं अगर आपको एग्जांपल दूँ एल एन एक्स का ग्राफ ये रहा और आपको y equal to one upon L N x का ग्राफ देना है तो ये ग्राफ इंक्रीजिंग है तो y n by L N x का ग्राफ कैसा होगा? डिक्रीजिंग। जहाँ पर ये इनफाइनाइट जा रहा है, वहाँ पर ये क्या जाएगा? ज़ीरो। जहाँ ज़ीरो जा रहा है, वहाँ जाएगा इनफाइनाइट। तो अगर आप one by L N x से ग्राफ को देखोगे तो ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा। दिख रहा है? यहाँ पे डिफाइन नहीं होगा। इसका ये ग्राफ इंक्रीजिंग है तो यहाँ पर ये ग्राफ ऐसे डिक्रीज करते हुए देख लीजिए, कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताइए। समझे कि नहीं? ये बात टेक्निक समझ में आई कि नहीं? बोलो भाई। ये टेक्निक दिख रही है सबको कि नहीं कि y equal to F x से वन बाई एफ़ एक्स का ग्राफ कैसे डील किया मैंने, बोलो।
Yes sir.
तो जहाँ ये ज़ीरो था, वहाँ हमने इसको इनफाइनाइट पहुँचा दिया। क्योंकि ये इंक्रीज कर रहा था तो यहाँ डिक्रीज करेगा, ये भी इंक्रीज कर रहा था तो यहाँ भी डिक्रीज करेगा। जहाँ ये इनफाइनाइट जा रहा था, वहाँ ये ज़ीरो जा रहा होगा। दिखा कि नहीं बोलो भाई। और जहाँ पे जो, जहाँ पर एफ़ एक्स ज़ीरो था, वो पॉइंट अब डोमेन से बाहर हो जाएगा। ये वन बाई एफ़ एक्स का ग्राफ हो गया। तो एफ़ एक्स का ग्राफ देख के आप वन बाई एफ़ एक्स का ग्राफ बना सकते हैं। बना लेंगे कि नहीं बोलो? बोलिए। क्या ये टेक्निक आपको समझ में आ रही है? बोलो इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग कैसे क्या सोच रहा हूँ मैं? बोलो भाई। ये सब चीज़ें कैसे सोच रहा हूँ मैं, आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ये बताओ पहले। ये सोच के मैं यही कैसे लिख रहा हूँ, ये बात आपको समझ में आ रही है? बोलिए भाई, क्या ये बात आप लोगों को क्लियर हुई? किसी को कोई कंफ्यूजन या डाउट हुआ तो बताइए।
बोलो।
यस सर आ गया।
चलो आगे बढ़े हम लोग। तो अब ऐसे बताओ, अगर हमें सेक एक्स का ग्राफ बनाना है तो सेक एक्स को हम वन बाई कॉस एक्स लिखते हैं तो कॉस एक्स का ग्राफ पता है, उसी का रेसिप्रोकल कर देंगे। तो जहाँ कॉस ज़ीरो होगा वो पॉइंट डिफाइन नहीं होंगे। कॉस ज़ीरो कहाँ होता है? Odd multiple of pi by two पे तो वो हमें हटा देने हैं। बाकी माइनस वन से वन की रेसिप्रोकल करेंगे रेंज का तो माइनस इनफाइनाइट से माइनस वन वन से इनफाइनाइट हो जाएगा, पीरियड सेम ही रहेगा। अब बताओ सेक एक्स का ग्राफ ये था, याद है कॉस का ग्राफ कुछ ऐसा होता है? बोलिए। तो बस इसी को हमने क्या कर दिया, रेसिप्रोकल कर दिया है। तो जहाँ ये ज़ीरो आ रहा था वहाँ इनफाइनाइट चला गया, जहाँ वन आ रहा था वहाँ ये इंक्रीज कर रहा था, अब ये डिक्रीज करने लगा। दिखा ग्राफ का नेचर कि नहीं? बोलो भाई। और odd multiple of pi by two पे ग्राफ डिफाइन नहीं हो रहा है। देख लीजिए, किसी को कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो बताएगा मुझे। बोलो भाई। अरे हाँ या ना, क्या बात आप लोग समझ रहे हो? तो भाई इस, इसके लिए cos x क्या नहीं होना चाहिए, ज़ीरो नहीं होना चाहिए, मतलब x जो है वो odd multiple of pi by two नहीं होना चाहिए।
Yes.
अच्छा ये ग्राफ कैसा है भाई? सेक ऑफ़ माइनस एक्स जो है वो सेक एक्स ही होता है, तो यानी कि इवन ग्राफ है, वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक है। समझ रहे हो कि नहीं भाई? सेम साइन वाले ग्राफ का रेसिप्रोकल कर देंगे तो ये वाला ग्राफ बन जाएगा। अब साइन का ग्राफ ऐसे ही तो था ये, इसको जहाँ ज़ीरो जा रहा था वहाँ इनफाइनाइट जाएगा, जहाँ इंक्रीज कर रहा था वहाँ डिक्रीज करने लगेगा, तो ये ग्राफ का नेचर बन गया। और ये साइन एक्स इसके लिए ज़ीरो नहीं होना चाहिए, इसका मतलब एक्स जो है वो एन पाई नहीं होना चाहिए, एन बिलोंग्स टू जेड। दिखा कि नहीं बताओ भाई सबको। तो ये सेक एक्स का ग्राफ हो गया। और ये तो आपने पढ़ा ही कि sine of minus sorry cosec of minus x जो है वो क्या हो जाएगा, माइनस ऑफ कॉसेक एक्स। तो ये कैसा ग्राफ हो गया, ऑड फंक्शन हो गया, यानी कि सिमेट्रिक अबाउट क्या हो गया, symmetric about symmetric about origin. सारे ग्राफ के नेचर समझ में आए कि नहीं सबको? बोलो। अरे हाँ या ना। अच्छा अब यहाँ से कुछ नेचर के बाद जैसे tan x equal to a हो, ए कोई भी रियल नंबर हो, वन सोल्यूशन आएगा कि नहीं, इक्वेशन हैविंग सोल्यूशन। अच्छा यहीं पे अगर sec x equal to a हो या cosec x equal to a हो और इक्वेशन हैविंग सोल्यूशन हो तो ए कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा, ए जो है वो लाई करेगा माइनस इनफाइनाइट से माइनस वन यूनियन वन से इनफाइनाइट, अदरवाइज सोल्यूशन पॉसिबल ही नहीं होगा। बोलो भाई। सेम अगर cot x equal to a हो, ए कोई भी रियल नंबर हो तो हमेशा सोल्यूशन आएगा। तो टेन एक्स और कॉट एक्स में किसी भी रियल वैल्यू के बराबर होंगे तो हमेशा सोल्यूशन आएँगे। साइन और कॉस में सोल्यूशन तब आएगा जब माइनस वन से वन के बीच में हो, और सेक और कॉसेक में सोल्यूशन तब आएगा जब माइनस इनफाइनाइट से माइनस वन यूनियन वन से इनफाइनाइट होगा। क्या यहाँ तक बोली गई बात सबको समझ में आ रही है? बोलो। मतलब अगर मैं एग्जांपल वाइज आपसे कह दूँ कि sec x is equal to one by two है, what is x? Pi होगा? बोलो भाई। सेक एक्स कभी हाफ हो सकता है क्या? सोच के जवाब दो। अरे हाँ है ना, तो बस वो पाई के बराबर हो जाएगा।
नहीं सर।
अगर मैं आपसे कहूँ कि साइन एक्स कभी साइन अल्फा के बराबर है तो एक्स की value n pi plus minus one की whole power n into alpha होती है, n belongs to Z. Same अगर कॉस एक्स कॉस अल्फा के बराबर आ गया तो एक्स की value two n pi plus minus alpha हो जाती है, n belongs to Z. Same अगर टेन एक्स टेन अल्फा के बराबर हो गया तो एक्स की value n pi plus alpha होती है, एन बिलोंग्स टू जेड। तीन तो ये रिजल्ट यूज होते हैं। इसके बाद साइन स्क्वायर एक्स अगर साइन स्क्वायर अल्फा हो या cos square x cos square alpha हो या टेन स्क्वायर एक्स जो हो वो टेन स्क्वायर अल्फा हो तो रिजल्ट होता है x is equal to n pi plus minus alpha where n belongs to Z. समझ गए कि नहीं भाई? हाँ या ना? ये Trigonometric Equations के बेसिक रिजल्ट्स हैं जो आप यूज करेंगे। ये मतलब कैसा भी सिचुएशन हो आप यही बेसिक रिजल्ट लगा के अपने आंसर्स को निकालेंगे। इसके बाद for principal solution, for principal solution x जो है वो हमेशा लाई करेगा जीरो से टू पाई। मतलब अगर किसी क्वेश्चन में कहा गया है कि इसका प्रिंसिपल सोल्यूशन बताओ तो आपको सोल्यूशन हमेशा जीरो से टू पाई के बीच में ही निकालना है। तो प्रिंसिपल सोल्यूशन के लिए आप हमेशा सोल्यूशन क्या निकालेंगे? जीरो से टू पाई। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं? इसके बाद अगर आप साइन एक्स की बात करें तो साइन एक्स का एक पीरियड का ग्राफ आपने ये बनाया है zero pi and two pi, दिखा? ये मैक्स वैल्यू वन होती है, ये मिन वैल्यू माइनस वन होती है। तो अगर मैं आपसे कहूँ कि sine x equal to a है, है कि नहीं, और ए की वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में है जीरो को छोड़ के, तो जीरो से टू पाई के बीच में कितने सोल्यूशन होंगे? दो सोल्यूशन होंगे कि नहीं होंगे बताओ, बोलो। अगर ए की वैल्यू वन है तो एक सोल्यूशन होगा, अगर ए की वैल्यू माइनस वन है तो भी एक सोल्यूशन होगा, और अगर ए की वैल्यू जीरो है तो थ्री सोल्यूशन होंगे। इसमें इंक्लूड होंगे बाउंड्री सॉल्यूशन।
मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं? यही सोल्यूशन है जिसकी वजह से काउंटिंग में थोड़ा डिस्टर्बेंस होता है, बाकी सब ओके है। क्या ये ग्राफ देखकर आपको समझ में आया? वन में एक ही पॉइंट पर टच करते हुए जाएगा। जैसे माइनस वन से वन के बीच की कोई भी वैल्यू खींचोगे तो उसमें हर बार आपको कितनी जगह कट मिलेगा? दो जगह। माइनस वन से वन के बीच में कोई भी लाइन खींचोगे तो ग्राफ को कितनी बार कट करेगी? दो। तो नंबर ऑफ़ सोल्यूशन हमेशा टू आएँगे। वन और माइनस वन पे एक ही आएगा। क्या ये कहानी आप लोगों को क्लियर हुई? बोलो। अच्छा अगर यही काम हम कॉस एक्स के साथ करें एक पीरियड में, ज़ीरो से टू पाई में, बोलो तो क्या होगा? अगर यही हम cos x equal to a की बात करें और ए की वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में कुछ भी हो तो हमेशा कितने सोल्यूशन आएँगे? दो सोल्यूशन। अच्छा अगर ए की value one sorry minus one हुई तो एक ही सोल्यूशन आएगा। बट अगर ए की वैल्यू वन हुई तो दो सोल्यूशन आएँगे और ये बाउंड्री कंडीशन के साथ होंगे। बाउंड्री सॉल्यूशंस होंगे। और यही इंपॉर्टेंट है, इसी में कैलकुलेशन के डिस्टर्बेंस के चांस बनते हैं। अब अगर यही ग्राफ आप टेन एक्स के साथ करो तो टेन एक्स का पीरियड तो सिंपल हो जाता है। भाई टेन एक्स के बात करोगे तो टेन एक्स का पीरियड कितना होता है? टेन एक्स का पीरियड होता है पाई। तो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में जो हो रहा होगा, वही आप सारे इंटरवल में ले सकते हैं। ये पाई हो गया, है कि नहीं? तो एक पीरियड के अंदर मतलब अगर टेन एक्स की वैल्यू ए है और x को आपने माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में लिया तो हमेशा वन सोल्यूशन लाई करेगा, क्योंकि हर बार एक ही जगह उसको कट कर पाएँगे। ये इन जनरल थॉट्स हैं जो आप क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त यूज़ करेंगे। टेन एक्स के लिए ये, साइन और कॉस के लिए बोलिए भाई, मैंने इतनी बातें बोली, आप लोगों को समझ में आया भाई? ग्राफ से ये सब चीजें दिखी कि नहीं बताओ? मैंने इतनी बातें बोली, आप लोगों को ग्राफ से ये सब चीजें दिख रही हैं कि नहीं बोलो भाई।
Yes,
अब Trigonometric Equations के क्वेश्चन हम अगली क्लास में करेंगे, तब आपको कैसे इन सारे रिजल्ट्स को यूज करते हैं इसका डिस्कशन करेंगे, कैसे प्रिंसिपल सोल्यूशन निकालते हैं उनका डिस्कशन करेंगे, कैसे सॉल्यूशंस काउंट करते हैं, इन सारे कॉन्सेप्ट को हम अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। डन हो गया भाई यहाँ तक? ये ग्राफ एकदम दिमाग में सेट कर लीजिएगा, इन ग्राफ से लिखी हुई बेसिक इंफॉर्मेशन एकदम दिमाग में सेट होनी चाहिए आपके।